नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel 4K tech में। और आज इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं फेसबुक डाउनफॉल के बारे में कि आखिर इतनी कामयाबी के बाद आज जो फेसबुक है वो लगातार क्यों डाउन होता हुआ जा रहा है। और इस वीडियोस में मैं आपके लिए कुछ पॉइंट रखने वाला हूं, जिन पॉइंट के माध्यम से आपको ये पता चलेगा कि आखिर क्या रीजंस है। और उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ इसी प्रकार के और इंटरेस्टिंग यूट्यूब एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपको इसी प्रकार के काफ़ी इंटरेस्टिंग जो टेक वीडियोस होते हैं वो लाता रहता हूं। तो जैसा कि दोस्तों आपको पता है कि सबसे पहले जब फेसबुक लॉन्च हुआ था तो वहाँ पर आप एक ही प्लेटफॉर्म पर बहुत सारे काम जो है वो कर पाते थे। जैसे आप अपने फ़ोटोज़ को शेयर कर पाते थे, आप अपनी वीडियोज़ शेयर कर पाते थे, टेक्स्ट में आपको जो भी कुछ लिखना है वो भी आप शेयर कर पाते थे। फेसबुक पर ये जो सारी चीज़ें हैं दोस्तों वो आप आज भी कर सकते हैं, लेकिन इन सारी चीज़ों के लिए भी आपको एक अलग अलग प्लेटफॉर्म जो है वो देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि अगर हम बात करें फ़ोटो शेयरिंग की तो वहाँ पर आपको इंस्टाग्राम देखने को मिलता है। छोटे छोटे वीडियोस की अगर हम बात करें तो वहाँ के लिए आपको टिकटॉक जो है काफ़ी फेमस है इस चीज़ के लिए, छोटे छोटे वीडियोस के लिए। लेकिन अब आप कहेंगे कि टिकटॉक जो है वो तो इंडिया के अंदर बैन है, तो भैया टिकटॉक केवल सिर्फ इंडिया के अंदर बैन है, कुछ देशों के अंदर और भी बैन है, लेकिन बहुत सारी जगह आपको आज भी पता है कि जो टिकटॉक है वो चल रहा है और उससे अच्छे खासे जो सब्सक्राइबर्स हैं वो भी हैं। दूसरी चीज़ है कि अब टैक्स की बात आती है कि आप टैक्स कर सकते हैं, तो देखिए ट्विटर जो है उस पर भी आप बहुत अच्छे से अपने ट्वीट वगैरह कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें जो है आपको एक सेपरेटली प्लेटफॉर्म है जो को आपको बिल्ड करके देता है। इसी प्रकार से जो इंस्टाग्राम है उस पर आप फोटो की जगह जगह अपनी स्टोरी भी लगा सकते हैं, वो सारी चीज़ें लिख भी सकते हैं। अब कहीं ना कहीं जो कंपटीशन है वो क्रिएट हो गया है और जिस कारण से जो फेसबुक है उसका डाउनफॉल स्टार्ट हो गया है। लेकिन क्या सिर्फ ये जो कॉम्पिटिटर हैं वही एक वजह है जिससे जो है फेसबुक डाउन हो रहा है? तो दोस्तों ऐसा नहीं है, कुछ चीज़ें आपको और भी समझनी होंगी। देखिए फेसबुक जो है अपना मेटा जो है, मेटा वर्जन जैसे कि आपको जानते हैं, एक थ्री डी वर्चुअल रियलिटी जो है उस चीज़ को क्रिएट कर रहा है। और वो कितना अच्छा रहेगा कि आप एक रूम में बैठ के दुनिया के किसी भी कोने को एंजॉय कर सकते हैं। और इतनी तगड़ी टेक्नोलॉजी के बाद भी लोगों के लिए ये चीज़ पसंद नहीं आ रही है, या फिर ये मान लीजिए कि डाउनफॉल हो रहा है। तो आखिर इसका रीज़न क्या है? देखिए इसका रीज़न सिंपल सा है कि आज की जो दुनिया है उसमें बहुत सारी चीज़ें जो है बिल्ड हो चुकी हैं और वर्चुअल जो रियलिटी है या फिर हम जिसको वी आर कहते हैं वो चीज़ जो है इतनी हाईली इम्प्रूव हो चुकी है कि जब फेसबुक ने अपना we are launch किया कुछ देशों के अंदर तो वो उतना क्लीन नहीं था और लोगों को वो चीज़ें पसंद नहीं आई और लोगों ने उन पर मीम बनाना स्टार्ट किया, क्योंकि आप कहीं ना कहीं इतनी बड़ी कंपनी है और उसके बाद भी आप जो है क्वालिटी को उतनी अच्छी नहीं दे पा रहे, तो वो भी एक रीजन्स है। दूसरा दोस्तों इसका जो सबसे बड़ा कारण है डाउनफॉल का वो है इसकी ऑडियंस।
अब फेसबुक के पास ऐसी कोई ऑडियंस नहीं बची जिसको वो गेन कर सके, जिसको वो जो है अपने प्लेटफॉर्म पर ला सके। उसके यूजर्स जो हैं वो एक प्रकार से ख़त्म हो चुके हैं। अब आप कहोगे कि ऐसा कैसे हो सकता है, दुनिया इतनी बड़ी है तो वहाँ पर लोग जो है नए तो कनेक्ट होंगे ही, तो यूजर्स तो बढ़ेंगे। तो देखिए, आपको कुछ समझना होगा। अभी यूजर्स जो हैं फेसबुक पर वो तकरीबन एक सौ इक्यानवे करोड़ लोग जो है फेसबुक को यूज़ करते हैं, तकरीबन 300 करोड़ ही हैं। साथ ही साथ अगर पूरे वर्ल्ड की पॉपुलेशंस की बात करें तो वो 800 करोड़ होती है। तो आपके दिमाग में कहीं ना कहीं आ रहा होगा कि 500 करोड़ लोग तो अब भी बसते हैं। तो देखिए, अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया की आज जो पॉपुलेशंस है वो तकरीबन है 130 करोड़, उससे भी ज़्यादा ये हो सकती है दोस्तों, क्योंकि अगर 130 करोड़ की जनसंख्या में तकरीबन 27 से 28 करोड़ लोग ही फेसबुक को यूज़ करते हैं, ये भी फैक्ट है। तो अब आपको ये पता चल रहा होगा कि हर व्यक्ति जो है फेसबुक यूज़ नहीं करता है। जब हर व्यक्ति फेसबुक यूज़ नहीं करता है तो हर व्यक्ति का अकाउंट भी फेसबुक पे नहीं हो सकता। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अकाउंट तो बना देते हैं लेकिन जो है उसे यूज भी नहीं करते हैं। दुनिया के अंदर कई देश ऐसे हैं फेसबुक है वो बैन, चाइना, रशिया के अंदर जो है फेसबुक बैन है, और साथ ही जो ईरान है उसके अंदर भी फेसबुक बैन है। और इन तीनों कंट्रीज़ की अगर जनसंख्या की बात करें तो ये तकरीबन 170 करोड़ बैठती है। अब 170 करोड़ की जनसंख्या तो ऐसी है जो ऑटोमेटिकली जो है वो बाहर हो गई फेसबुक से, और यही कारण है कि फेसबुक के पास नए ग्राहक नहीं बसते हैं। अब आपको फिर से समझ आ रहा होगा कि क्यों नहीं बसते हैं। देखिए, 170 करोड़ बाहर निकल जाते हैं और 300 करोड़ के आसपास ऑलरेडी पहले से यूज़ करते हैं, तो 500 करोड़ हो जाते हैं, और अब बचते हैं 300 करोड़। तो 300 करोड़ में कुछ लोग ऐसे भी आते हैं जो इसको किसी प्रकार से यूज़ नहीं करते, या फिर ऐसी कुछ पॉपुलेशंस है जिनके पास इंटरनेट ही नहीं है। और अगर ऐसी पॉपुलेशंस की बात करें जिसके पास इंटरनेट ही नहीं है तो ये भी कम से कम 250 करोड़ बैठती है। और कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं जो बच्चे होते हैं, बूढ़े होते हैं, जिनमें 30 से 40 करोड़ लोग निकल जाते हैं। तो इस प्रकार से जो फेसबुक है उसके पास किसी प्रकार का कोई और यूजर्स बचता ही नहीं है, जिस कारण से जो है फेसबुक नए ग्राहकों को नहीं जोड़ पा रहा है। कुछ जो प्रीमियम जो कस्टमर्स होते हैं, जैसे एप्पल का फ़ोन्स यूज़ करते हैं, तो एप्पल ने भी अपना एक अपडेट निकाला था 14.5, और इस 14.5 के अपडेट में क्या था कि अगर आपको फेसबुक के लिए डेटा देना है तो आप उसे परमिशन दे सकते हैं। लेकिन आपको भी ये चीज़ पता है कि जब आप किसी से परमिशन मांगते हैं तो आसानी से वो नहीं कहेगा कि आप मेरा डेटा ले लीजिए और किसी को भी बांट दीजिएगा। तो यही हुआ, और एप्पल के इस अपडेट के कारण जो भी उसके प्रीमियम कस्टमर्स थे वो भी एक प्रकार से अलग हो गए कि जब ऐसे कस्टमर्स अपना डेटा नहीं देते हैं तो कहीं ना कहीं जो एडवर्टाइजमेंट कंपनीज होती हैं वो भी चाहेंगी कि उनका जो एडवर्टाइजमेंट है इस प्लेटफॉर्म पे ना चले। पिछले साल फेसबुक को सिर्फ एडवर्टाइजमेंट की वजह से ही तकरीबन 80 से 90 करोड़ का घाटा हुआ है। यही कुछ वजह हैं जिनकी वजह से पिछले 10 महीने के अंदर फेसबुक की जो वैल्यू है दोस्तों वो बासठ परसेंट गिर चुकी है। और बासठ परसेंट का आप आइडिया लगा सकते हैं कि ये आधे से भी कम आ चुकी है। दोस्तों इनका एक दिन में जो सबसे ज़्यादा लॉस हुआ था वो हुआ था कि जब इन्होंने अपना 10 बिलियन डॉलर्स का जो इन्वेस्टमेंट था मेटा के लिए उसका अनाउंसमेंट किया था कि वो इसे कैसे कैसे खर्च करेंगे, और साथ ही साथ इन्होंने जो डेटा है उसको प्रोवाइड किया था कि देखिए भैया हमारे पास कुछ कस्टमर्स ऐसे हैं जो हमारे जो है लगातार कम हो रहे हैं। इसकी वजह से यूएस का जो स्टॉक मार्केट है दोस्तों क्रैश कर गया था और एक ही दिन के अंदर तकरीबन इनके 231 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो लॉस हो गए थे। और ये इतना बड़ा नंबर्स है कि पूरा पाकिस्तान या फिर कहें हम एक बांग्लादेश, अगर इन दोनों देशों की जीडीपी को मिला दिया जाए तब भी ये कम बैठ। तो आप इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएंगे कि ये कितना बड़ा फिगर है। और उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानने को जरूर मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक से कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही साथ इसी प्रकार के और इंटरेस्टिंग यूट्यूब से रिलेटेड एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।